आपके facial hair पे कोई भी नेचुरल चीज़ें काम नहीं करता है तो कोलगेट में इसे मिला करके लगा लीजिए। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपने स्किन का खूब सारा ध्यान आप लोग रख रहे होंगे। क्या आपने कभी कोलगेट का यूज किया है facial hair को हटाने के लिए? नहीं किया है तो चलिए आज मैं बिल्कुल Secret तरीका आप लोग को बता रही हूँ कि किस तरीके से आप अपने फेस पे कोलगेट का यूज करके facial hair को घर पे साफ कर सकती। हमारे फेस पे जो बाल होता है ना, उसकी ग्रोथ कई तरह की होती है। किसी के फेस पे काफी ज्यादा मोटा घना बाल निकलता है, किसी के फेस पे हल्का फुल्का रुआ की प्रॉब्लम होती है। दोनों तरह के facial hair पे कौन सी रेमेडी इंस्टेंट काम करती है, आज इस पे हम बात करने वाले हैं और एक कमाल की होम रेमेडी भी आप लोग के साथ में शेयर करूंगी। बने रहिएगा वीडियो पे। आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है आप सभी के लिए, तो ध्यान से देख लीजिएगा, बना करके लगाइएगा। वीडियो देखने से ये आपके facial hair को ख़त्म नहीं कर देगा, उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ा सा इसे बना करके अपने फेस पे लगाना पड़ेगा। उसके लिए करना क्या है, सबसे पहले इस रेमेडी को बनाने के बारे में जान लीजिए कि कैसे इसे आपको तैयार करना है। एक क्लीन बाउल लेना है और इसमें आपको एक चम्मच भर के डाल देना है कोलगेट। कोलगेट की क्वांटिटी आपको यहाँ पे ज़्यादा लेना है, ठीक है। कोलगेट हमारे स्किन के मैल को साफ करता है, हमारे facial hair को हटाता है, ये हमारे फेस के टैनिंग को इंस्टेंट साफ करता है। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि कोलगेट हम अपने फेस पे नहीं लगा सकते हैं, ये नुकसान करता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो इस वीडियो को देख लीजिए, डीपली जानकारी आप लोग को दूंगी कि कोलगेट आप अपने फेस पे लगा सकती हैं कि नहीं, क्या आपकी स्किन को ये नुकसान करेगा कि नहीं। बहुत अच्छी जानकारी आज के इस वीडियो में आप लोग को देने वाली हूँ। पहले इस रेमेडी के बारे में हम जान लेते हैं। हम यहाँ पे कोलगेट लिए थे। दूसरी चीज थोड़ा सा गेहूं का आटा, जी हाँ, गेहूं का आटा आपको यहाँ पे बहुत कम लेना है। और तीसरी चीज थोड़ा सा ही आपको इसमें ले लेना है एलम का पाउडर, यानी फिटकरी पाउडर आपको यहाँ पे आधा स्पून लेना है। हेयर्स के ग्रोथ के हिसाब से आप इसमें कोलगेट और फिटकरी दोनों मिक्स करिएगा, बाकी सब नॉर्मल रहेगा, लेकिन जो कोलगेट है फिटकरी है, ये आपके facial hair का ग्रोथ कैसा है उस पर डिपेंड करता है कि आपको कितना लेना है, कितनी क्वांटिटी में लेना है। सही मेजरमेंट से नहीं बनाएंगी तो फिर ये आपके फेस पे काम ही नहीं करेगा। चाहे आप कितना भी मेहनत कर लें, महंगे से महंगे फेस पैक लगा लें, महंगे से महंगे ट्रीटमेंट करा लें, आपके फेस पे कोई भी काम नहीं करेगा, कोई भी रिजल्ट आपके फेस पे नहीं दिखेगा। तो थोड़ा सा ध्यान से देखा करिए। इसमें हम 5 से 6 बूंद लिए हैं नींबू का रस, जो कि टोटल ऑप्शनल है। आपकी स्किन को सूट करता हो तो लीजिएगा, अदरवाइज आप उसे स्किप भी कर सकती हैं। वैसे नींबू का रस आप इसमें लेंगी ना तो इंस्टेंट आपके फेस पे कमाल का रिजल्ट भी देगा। तो आपकी मर्जी, आप इसमें डालिएगा, आपके स्किन को सूट करता है तो।
अब इसमें हम ले रहे हैं 1 चम्मच कुकुम्बर जूस, यानी कि खीरे का रस आपको यहाँ पे लेना है 1 चम्मच भर के। खीरे का रस हमारे स्किन को ठंडक देगा, हमारे फेस पे ड्राइनेस नहीं आएगा, हमारे स्किन पे ग्लो लेकर आता है। और साथ में खीरे के रस में जो गुण होता है वो facial hair के ग्रोथ को रोकता है। देखिए फ्रेंड, जब हम अपने facial hair को साफ करते हैं ना तो पोर्स ओपन हो जाता है, बाल निकल जाता है जड़ से, लेकिन स्किन के अंदर उसका जो जड़ होता है वो ऐसे ही रहता है। तो फिर 5 से 6 दिन के बाद या तो 15-20 दिन के बाद बाल उगने लगता है, जड़ जो है ना वहाँ पे बाल निकलने लगता है। तो खीरे का जो रस है वो आपके facial hair के ग्रोथ को स्टॉप कर देगा, दोबारा से बाल उगने नहीं देगा। ठीक है, तो खीरे के रस के फायदे तो आप सभी को पता चल गया। अब इसे आपको स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। जितना ज़्यादा मिक्स करेंगी ना तो ये सबसे पहले फ्लफी टाइप का होगा, थोड़ा सा फूलेगा क्योंकि इसमें हम कोलगेट लिए थे। अब यहाँ पे हम क्या ले रहे हैं आप लोग देख सकते हैं। तो फ्रेंड ये है चिरौंजी, इसके बारे में मैं कई वीडियो में बता चुकी हूँ, नहीं आज बताने वाली हूँ। सिर्फ इसका नाम चिरौंजी है और गेहूं के आटा के जगह पे आपको इसे लेना है। अगर आपके पास चिरौंजी नहीं है तो आप गेहूं का आटा लीजिएगा, अदरवाइज चिरौंजी का पाउडर इसमें बेस्ट रिजल्ट देगा। तो आपने चिरौंजी का पाउडर ले लेना है गेहूं के आटा की जगह पे। ठीक है, कंफ्यूजन दूर हो गया आप सभी का। इसे मिक्स करके आपको रखना नहीं है, तुरंत आपको अपने फेस पे अप्लाई करना है। रखेंगी ना तो ये जो इसका असर है वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। देखिए सबसे पहले आप लोगों को कुछ टिप्स भी मैं दे दूं इसे मिक्स करते हुए, क्योंकि इसे हमें थोड़ा मिक्स करना है टाइम देके। आपके फेस पे हेयर्स की ग्रोथ कैसी है, बहुत कम बाल है, हल्का फुल्का रोआ की प्रॉब्लम है, तो आप इसे लगाइएगा। ठीक है, हो सकता है कि 3 से 4 बार में आपको रिजल्ट मिल जाए, लेकिन आपका स्किन इस तरीके से दिखता है, काफ़ी ज़्यादा मोटा घना बाल है और आप अपने फेस पे बार बार रेजर करती हो या तो आप अपने फेस पे हर महीने threading कराती हो, तो आपने खुद नोटिस किया होगा कि जो बाल आया है दोबारा से उसका जड़ कितना ज़्यादा मजबूत है, उस पर कोई भी रेमेडी काम नहीं करेगा। तो उसके लिए आपको 1-2 बार नहीं, महीना दिन कंटिन्यू महीना दिन आपको मेहनत करना पड़ेगा अपने facial hair को हटाने के लिए। अनवांटेड हेयर्स पे भी काम कर सकती हैं, facial hair पे भी, दोनों पे काम करेगा, बस थोड़ा सा आपका मेहनत चाहिए। अब डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से इसे बना रही हैं, किस तरीके से लगा रही हैं, क्योंकि सही जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी चीज़ आप अपने फेस पे लगा रही हैं तो उसके बारे में सही जानकारी लीजिए कि उसे बनाना किस तरीके से है, वीक में कितनी बार लगाना है।
पर आप लोग गलती क्या करते हैं, वीडियो पूरा नहीं देखते हैं तो आप अपना ही नुकसान करते हैं। बहुत सारा पैसा जाकर खर्चा करेंगे पार्लर में और अपने स्किन का भी बैंड आप लोग बजा देंगे। तो अभी मैं हाथ पे लगा करके आप लोग को दिखा रही हूँ, फेस पे भी लगाऊंगी। जिनको भी ऐसा लगता है कि कोलगेट हमारे स्किन को नुकसान करता है, तो मैं तो भाई अपने फेस पे लगाई थी, बिल्कुल भी नुकसान नहीं किया था। बाकी आपकी मर्जी, आप इसे हाथ पैर पे भी लगाइए, फेस पे भी लगाइए। तो चलिए फ्रेंड देख लेते हैं कि फेस पे लगाना कैसे है। सबसे पहला स्टेप आपका होना चाहिए फेस को क्लीन करना। फेस को क्लीन करेंगी तो पोर्स क्लीन होगा, पोर्स के सहारे रेमेडी अंदर जाएगा तो बालों के जड़ों को कमजोर करेगा। तो सबसे पहला स्टेप आपका होना चाहिए फेस क्लीन करना। दूसरे स्टेप में इस क्रीम को आपको पूरे फेस पे अप्लाई करना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पूरे फेस पे यानी कि पूरे चेहरे पे बाल होता है, रुआ की प्रॉब्लम होती है। बहुत कम लोग ही ऐसे होते हैं जिनके कान के साइड में और अपर लिप पे ही दो जगह काफी ज्यादा बाल होता है, बाकी स्किन क्लीन होता है। ठीक है, पूरे फेस पे लगाइएगा। लगा करके आपको इसे 2 से 3 मिनट के लिए मसाज करना है। मसाज करेंगी तो ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगा। आपके फेस पे जितना भी मैल डस्ट होगा उसे भी साफ करेगा, साथ में आपके फेस के जो बाल है इसमें फंसेगा तो जड़ से टूट के निकलने लगेगा। इसमें हम जो फिटकरी लिए थे ना, फिटकरी हमारे फेस पे काफ़ी अच्छा काम करता है, हमारे facial hair को भी हटाता है, साथ में हमारे फेस पे जितना भी टैनिंग डस्ट मैल होता है उसे भी वो क्लीन करता है। आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर ये वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे, अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा, अपने फैमिली में दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको इसी तरह का वीडियो रेगुलर बेस पे देखने को मिलेगा। तो न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस रेमेडी को लेकर आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन सवाल हो, कमेंट बॉक्स खुला है, आप वहाँ पे पूछिएगा, मैं रिप्लाई जरूर करूँगी। जब आप इसे मसाज कर रही हैं तो बिल्कुल हल्के हाथ से मसाज करिएगा, सिर्फ उंगली के आगे वाले फिंगर से, ठीक है। वैसे भी एक क्रीमी टेक्सचर में आ गया है, लेकिन अगर जो आप इसमें फिटकरी ली है वो थोड़ा सा भी दानेदार होगा ना तो आपके स्किन पे लगेगा, तो फिर बाद में प्रॉब्लम हो सकती है। तो बिल्कुल हल्के हाथ से आपने मसाज करिएगा। और एक बात और ध्यान देना है कि जो फिटकरी का पाउडर ले रही हैं, अगर जो पाउडर आप तैयार की हैं थोड़ा सा दरदरा है तो छान लीजिए। अभी मसाज की हूँ 2 से 3 मिनट के लिए। मसाज करने के बाद इसे मैं अपने पूरे फेस पे अच्छे से लगा लूंगी। इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। लगाकर इसको मैं छोड़ूंगी करीब 10-12 मिनट काफ़ी होगा। और ऐसा नहीं है कि एक बार लगाएंगी आपके फेस के जो अनचाहे बाल है, facial hair है, वो एक बार में साफ हो जाएगा, जी नहीं। हो सकता है कि पहली बार में आपके फेस पे कोई फर्क ही ना दिखे, लेकिन आपको इसे कंटिन्यू करना है, महीना दिन करना है। और महीना दिन के बाद आपके फेस पे धीरे धीरे ये अपना रिजल्ट दिखाएगा। आपके facial hair जो है वो झड़ के गिरने लगेगा। बहुत ही कमाल का रिजल्ट देता है। बनाइएगा, लगाइएगा। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।